10 rep, 15 rep, 3 set, 5 set, machine, squats, pushup, ये सब starting में बहुत confusing हो सकता है, पर घबराइएगा नहीं, आज मैं आपके सब क्वेश्चंस आंसर करूंगा। हेलो दोस्तों, मैं हूं kaaffi shubh और आज हम बात करने वाले हैं gym workouts beginners के लिए। तो इसका जवाब हम क्वेश्चन से शुरू करते हैं, gym workouts beginners के लिए। तो beginners के क्या गोल्स होते हैं, हमें उससे शुरू करना है। सबसे पहले और सबसे ज़्यादा ज़रूरी, beginners को सीखना होता है एक्सरसाइज का करेक्ट Form. सही Form के लिए शुरू करना होता है हाई Reps और लो वेट से। लो weights ताकि इंजरी का रिस्क कम हो जाए और हाई Reps ताकि शुरू शुरू में आप जितने ज़्यादा Reps कर सको अच्छे Form के साथ, उतने ही जल्दी आपके मसल्स का अडेप्टेशन हो जाए। तो Reps रहेंगे आपके 15 से 20 के बीच और weights इतने उठाओ कि जब भी आप अपने 15 से 20 के बीच में पहुंचोगे उसके बाद भी आप 3 से 4 Reps और आराम से कर सको। starting में हर एक्सरसाइज के 2 से 3 सेट करने हैं और उसके 3-4 हफ्तों के बाद आप 3 से 5 सेट तक भी जा सकते हो। हर एक्सरसाइज के बीच में 1 से 2 मिनट का रेस्ट जितने आपको ज़रूरी है, और ये आप करोगे हफ्ते में 2 से 3 बार। इसको 1-1.5 महीने रेगुलरली करने के बाद ही आप हफ्ते में 3 से 4 बार तक workout कर सकते हो। तो Form सीखने का सबसे अच्छा तरीका है मशीन से शुरू करना, क्योंकि मशीन सिर्फ एक ही तरीके से मूव करते हैं तो आपका Form गलत होने का चांस कम हो जाता है और आपका मूवमेंट भी बहुत कंट्रोल्ड रहता है। अगर आपके पास मशीन का ऑप्शन नहीं है तो एकदम कम वेट से शुरू करो या बिना वेट के शुरू करो। आपका फ़ोन सामने या साइड में रख के एक्सरसाइज करो, अपने आप को रिकॉर्ड करो और देखो आपका Form कैसा है। अच्छा, तो कितना करना है वो मालूम पड़ गया, पर अभी करना क्या है? तो सबसे पहले आपको कंपाउंड मूवमेंट से शुरू करना चाहिए। एक्सरसाइजेस जैसे squats, pushups, pullups, bench press, lunges, ये सब में एक साथ में एक मूव में बहुत सारे मसल्स यूज होते हैं और इस पे आपका मेन फोकस होना चाहिए। इसके साथ में सिंपल मूव्स करने हैं जैसे bicep curl, tricep dips, leg curls, जिसमें एक बार में 1 से 2 मसल ही यूज होते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि कंपाउंड मूव हर मूव का बेस फॉर्म कर देता है। इनमें एक साथ बहुत सारे मसल्स यूज होते हैं, स्टेबिलिटी का कंपोनेंट आ जाता है और हर एक्सरसाइज का वेरिएशन करके पूरे बॉडी का एक्सरसाइज हो सकता है। और साथ में हमें करने हैं सिंपल या आइसोलेशन मूव्स जैसे बाइसेप कर्ल। इनमें एक बार में 1 से 2 मसल यूज होते हैं और उसमें भी ज़्यादा कुछ आगे पीछे नहीं कर सकते हैं, इसलिए वो सही करना ज़्यादा ईजी होता है। ये आइसोलेशन मूव्स भी बहुत ज़रूरी है, पर कंपाउंड मूव्स इनसे ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। और अगले पॉइंट से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, kaaffi shubh को सब्सक्राइब कर दो, उससे आप मेरे कोई वीडियोस मिस नहीं करोगे और मैं भी आपके लिए खुशी खुशी वीडियोस बनाता रहूँगा। अभी तीसरा पॉइंट पहले 2 पॉइंट जितना ही ज़रूरी है, पर लोग इसको पीछे रख देते हैं। Warm up, Cooldown और स्ट्रेचिंग तीनों बहुत ज़रूरी है। अगर आपको फास्ट रिजल्ट्स चाहिए और अगर आपको दूसरों से अच्छे रिजल्ट्स चाहिए तो एकदम starting से इन तीनों को एक आदत में बना दो। वार्म अप करने के लिए 10 मिनट से ज़्यादा नहीं लगते हैं और स्ट्रेचिंग Cooldown के लिए 5 से 10 मिनट और।
साथ में हफ्ते में 1 से 2 दिन स्ट्रेचिंग को थोड़ा ज़्यादा टाइम दे दो। अगर आप स्टार्टिंग से ही इसको एक आदत में बना दो तो आप बहुत जल्दी ज़्यादा एक्सरसाइज कर पाओगे, ज़्यादा वेट उठा पाओगे और ज़्यादा अच्छे से अडेप्ट कर पाओगे। तो आपको ये पॉइंट के लिए आलस नहीं आनी चाहिए। अगर आप पूरा workout कर सकते हो तो आप ज़रूर 10 मिनट और डालकर पूरे workout को कंप्लीट कर सकते हो। और ये वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है, पर मैं जाते जाते एक और चीज़ ज़रूर बोलूँगा। करेक्ट Form सीखने के लिए यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज़ हैं, वरना आप जहाँ पे भी workout करते हो उधर किसी को पूछ लो कि आपका Form एक बार चेक कर ले। ज़्यादातर लोग खुशी खुशी आपका Form एक बार चेक कर लेंगे। हमेशा याद रखना, सही Form वेट से बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। पहले पहले में अपने Form को एकदम कड़क कर लो, weights तो पूरी ज़िंदगी बढ़ाते रहेंगे। और स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करने के साथ बहुत ज़रूरी है कार्डियो करना। अगर आपको कार्डियो में भागने के बारे में सीखना है तो मैंने उसके बारे में एक बहुत अच्छा वीडियो बना है, आप वो भी देख सकते हैं। Kaaffi Shubh को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मैं आपसे बात करूंगा वापस काफ़ी जल्दी।